दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा पोल्टरी फारमिंग स्टार्ट करने से पहले पोल्टरी फारम बनवाना पड़ता है और फार्मर को ये चीज बहुत ही खटकती है कि पोल्टरी फारम बनवाना चाहते हैं या पोल्टरी फारमिंग करना चाहते हैं तो ये वीडियो पूर पॉल्ट्री फारम बनाना कैसे है तो दोस्तों अभी हमारे यहां यह नया पॉल्ट्री फारम बन रहा है अभी इसमें जाली भी नहीं लगी है तो मैं आपको कोसिस करूंगा कि समझाने की पॉल्ट्री फारम आपको बनाना कैसे है और दोस्तों कम से कम लागत में पॉल्ट्र पॉल्ट्री फार्म कैसे बनता है अगर इससे सस्ता भी आप बनवा सकते हैं तो बनवाईएगा बिलुकुल परैसान मत होईएगा तो दोस्तों ये 28 गुड़े 250 फिट का पॉल्ट्री फार्म में लगबक 7000 स्कॉयर फिट का और दोस्तों बहुत अराम से इसमें 6000 बच्चे आ बाते हैं तो हमारे चैनल बनाने का कोई मकसद नहीं होगा चलिए मैं आपको दिखाता हूं ये पॉल्ट्री फार्म बना कैसे पहले मैं अंदर से दिखाऊंगा उसके बाद मैं बाहर से दिखाऊंगा आप वीडियो पूरा देख लीजिएगा अगर आपको नहीं समझ में आता है तो मेरे पास दोस्तों मैं डिस्क्रिप्शन में अपना नंबर दे रहा हूं आप मेरे पास फोन करिएगा मैं आपको संतुष्ट कर दूँगा आप बिल्कुल परेसान मत होईएगा दोस्तों पॉल्ट्री फार्म कम से कम पैसों में बनवाना है और अच्छा से अच अच्छा मुनाफा गम है तो दोस्तों सबसे पहली बात जो है कि पॉल्ट्री फार्म हमेशा पूरप पस्ची में बनता है और आप दोस्तों उत्तर तक्षिन पोल्ट्री फार्म नहीं बना सकते हैं कुछ कारण है दोस्तों उससे बच्चों की मोटल्टी बहुत ज़्याद पोल्टरी फारम की दोस्तों जो चोड़ाई होती है आप 25 फिट, 26 फिट, 27 फिट, 28 फिट, 29 फिट या 30 फिट से ज़्यादा मत करिएगा अमोनिया गयस बनती है अगर ज़्यादा चोड़ाई रहेगी तो अमोनिया गयस दोस्तों निकल नहीं पाएगी फिर आपको बाद में बहुत दिक्कत होगी अगर दिक्कत होगी दोस्तों बच्चों की मोटल्टी होगी तो आप पैसा नहीं कमा पाएगे तो दोस्तों आपको सबसे किनारे पूरफ साइड में ऐसी दिवाल बनवा लेना है और पस्चिम साइड में आपको ऐसी दिवाल बनवा लेना है जैसा कि आप देख पा रहे होंगे दोस्तों ऐसी दिवाल आपको बनवाएगा दोस्तों यह फारम जो आप देख पा रहे होंगे 28 गुड़े 250 फिट का लगबग 7000 स्कॉयर फिट का फारम है और आप दोस्तों जितना बड़ा जितना छोटा बनाना चाहें बना सकते हैं कोई इसू नह मैं आपको बताता हूँ आपको क्या करना है बहुत ही बारीकी से समझिएगा अगर आपने ये वीडियो ध्यान से देख लिया तो आपको किसी से कमेंड करने की या पूछने की ज़यूरत नहीं पड़ेगी यह चाही नहीं आप देख पा रहे होंगे यह बीच में एक पाई की पाइप है और कैसे ये जमीन में जाम की गई है ये चीज देख लीजिए तो आपको दोस्तों ऐसे गड़ा खोच कर ऐसे सीमेंट और गित्टी से इसको जाम करवा लेना है और हर पाइप आपको ऐसी जाम दिखेगी मैं आपको समझा रहा हूँ दोस्तों वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है पूरा देख लीजिए का दुबारा पूछने की जरूरत नहीं पुलेगी अब दोस्तों जो बीच में पाइप लगी है इसकी दोस्तों ये 12 फिट की पाइप है और ऐसे दोस्तों आपको प्लोहे की पाइप लगी हुई है इसको आपको जाम करवा देना है और बहुत आराम से आप दोस्तों एक चदर इस साइड में रखी गई है इस साइड में आप देख पा रहे होगे और ये चदर इस साइड में रखी गई है और दोस्तों ये पाइप नव फिट की पाइप है और ये भी दोस्तों देखिए जमीन में कैसे जाम की गई है चोटी चोटी बाते हैं अगर आप ध्यान देंगे पोल्टरी फार्म की मजबूती के साथ साथ दोस्तों आप बहुत आराम से 10 से 12 साल के लिए फुरसक पा जाएंगे पोल्टरी फार्मिंग करिए जो मेरे लाइक सेवा होगी मैं आपको पूरी जानकारी दूँगा आप प्रेसान मत होईएगा उसके बाद दोस्तों आप ये देखे किनारे पर एक 6 फीट की पाईप लगी हुई है दोस्तों 6 फीट की पाईप भी पूरा जमीन में जाम है और इस पर दोस्तों एक गेट लगाया गया है तो गेट आप भी 55 फीट की दूरी पर एक गेट कर दीजेगा आपको बच्चा लोडिंग होगा जब दाना आईगा तो बहुत ज्यादा आसानी होगी और ऐसा आप देख पा रहे होगे इधर भी दोस्तों ऐसे ही है बीच वाली पाइप आप देख पा रहे होगे यह है बीच वाली pipe और बीच वाली pipe से दोस्तों इधर एक 9 फिट की pipe लगी है, जहां cement की चद्दर का जोड़ है, वही पर इख पाइप लगी हुई है, आप देख पा रहे होगी, यह देखिए दोस्तों क reviews, कैसे यहां पर cement की चद्दर का जोड़ है, और उसके बाद दोस्तो तो अधर फिर गई है चदर तो अधर भी दोस्तों आपको इधर देख पा रहे होंगे का इसे इसर जोडस पर एक पाइप लगी हुई है मैं आपको बता देता हूँ आप भी लगवा लिजी हैगा बहुत ज़्यादा रहेगा दोस्तों जब आप ठंडी में poultry farming करते हैं तब आप सेलिंग बनाएंगे और बच्चों को पूरा पाइक करके रखा जाता है जैसा कि आपने poultry farming अगर हमारी लगातार वीडियो देखते आ रहे हैं तो आपने देखा होगा हमारे poultry farm पर बच्चों को कैसे पैक करके रखा जाता है ठंडी में और temperature बनाने के लिए दोस्तों पैक करना पड़ता है और ये pipe दोस्तों जो आप ये लगी हुई है इसकी दूरी दोस्तों एक pipe छोड़कर एक pipe में लगाई गई है आप देखिए दोस दोस्तों एक pipe छोड़कर एक pipe में फंटी लगाई गई है लोहे की इससे बहुत ही आसानी होने वाली है तो आप देख पा रहे होंगे कैसे ये poultry farm बना हुआ है कैसे दोस्तों दस-दस फिड़ की दूरी पर ये बड़ी वाली pipe फिर उसके बाद दोस्तों ये वाली pipe फिर वा दोस्तों ये रहा पकखा फारम का नक्सा कैसे बनवाना है और आप दोस्तों इधर देख पार होंगे इस साइड में एक दिवाल आपको दीख रहेगी दोस्तों ये पूरफ साइड की दिवाल है मैंने आपको बताया कि 28 गुडे 250 फिट का फारम है तो इधर पूरफ साइड में एक दिवाल है और इधर एक पस्टिम साइड में दिवाल है आप देख पा रहे होंगे तो ऐसे दिवाल बनवाना है ऐसे पोल्टरी फारम बनवाना है अगर आप पका पोल्टरी फारम बनाते हैं तो दोस्तों बहुत ही आसानी से आप बनवा सकते हैं इस फारम को बनाने म अगर आप भी इतना बड़ा फारम बनवाते हैं तो दोस्तों आठ लाग रुपए आपके पास होने चाहिए और दोस्तों अगर आपके पास इतनी पूंजी नहीं है तो बिलुपल परेसान मत होईएगा आप कच्चा पोल्टरी फारम भी बना सकते हैं दोस्तों कच्चा पोल्टरी फारम बनाने के लिए मैं आपको एक वीडियो डाल रहा हूँ उसको आप देख लीजिए का कच्चा पोल्टरी फारम कैसे बनता है अगर जानकारी समझ में आई है अगर आपको लगता है कि पोल्टरी फारम ऐसे बनाना चाहिए तो दोस्तों हमा इसे पोल्ट्री फार्मिंग करता हूँ लगबग दोस्तों 7 साल हो गए हैं इस बिजनेस में हमको और अच्छा खासा प्राफिट कमा रहा हूँ ऐसा नहीं है कि मैं पहली बार दोस्तों आपको वीडियो बना कर दे रहा हूँ पहले मैं दोस्तों कमा रहा हूँ उसके बाद मै वीडियो थोड़ा लंबा होगा देख लीजिए का पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी चलिके दोस्तों निकलते हैं बाहर और आपको बताते हैं कि दोस्तों बाहरे दिखाते हैं बाहर से पोल्ट्री फारम कैसे दिखता है उसके पास फिर आपको कच्छा पोल्ट्री फारम तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखिएगा अगर आप poultry farming करना चाहते हैं तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा हम आपको poultry farming करना मातर 40 दिन में सिखा देंगे आप बिलिकुल प्रेसान मत होईएगा तो दोस्तों निकलते हैं बाहर और दिखाते हैं बाहर से यह फारम उसके बाद दोस्तों कच्चा poultry farm आप देख लीजिए जैसे आपको लगे जैसा आपके पास balance हो वैसा ही poultry farm बनाईएगा तो दोस्तों company से करेंगे तब भी फायदा है अगर अपना करेंगे तब भी फायदा है कोई दिक्कत देगे यह जैसा कि आप देख पा रहे होंगे बाहर से poultry farm ऐसा दिख रहा है और अंदर से मैंने आपको पूरा बारीकी से समझा दिया है अगर आप poultry farming करना चाहते हैं तो poultry farm दोस्तों अगर बनाना चाहते हैं वीडियो में पूरा दोस्तों बता दे रहा हूँ आपको कोई दिक्कत होगी कोई प्रैसाने होगी तो आप मुझसे पूछ लिजिए गा जैलिए एक बार देखे कच्चा फारम और दोस्तों ये पूरा घास फूज से बना poultry farm है अगर आप ऐसा poultry farm बनाते हैं तो एक हजार बच्चों के लिए poultry farm बनाने में एक बार अंदर से देख लीजिए आप दोस्तों लगभग आपको 30,000 रुपए में 1000 बच्चों का poultry farm बनकर तयार हो जाएगा लेकिन दोस्तों 2-3 साल में आपको इसको रिपेर करवाना पुड़ेगा तो आप देख लीजिएगा जैसा आपको लगता है अगर आप कच्चा फारम बनवाना चाहते हैं तो कच्चा बनवाईएगा अगर आप पका फारम बनवाना चाहते हैं पका बनवाईएगा दोस्तों बस आप poultry farming करिए कोई अगर आपको परिशानी आती है कोई दिक्कत आती है तो हमसे एक बार कमेंट करके पूछ लीजिएगा दोस्तों मैं आपको poultry farming मातर 40 दिन में सिखा दूँग और आप बिल्कुल परिशान मत चोईएगा एक बार बाहर से जेख लिए दोस्तों कैसे बना है या कच्चा poultry farm और दोस्तों ये 25 गोड़े डेर सो का poultry farm है लगबग इसमें 3000 बच्चे आते हैं और ये बहुत ही आसानी से poultry farming कर रहे हैं उम्मीद करता हूँ मेरे दोरा दी जानकारी आपको समझ में आई होगी अगर आपको जानकारी समझ में आई है तो हमारे छोटे से चैनल एके poultry coaching को सब्सक्राइब कर लीजिएगा हम आपको poultry farming करना मात्र 40 दिन में सिखा देंगे लिए दोस्तों मिलते हैं किसी नई वीडियो में लाते हम आपके लिए और न जानकारी समझ में आई है एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा धन्युक्त